गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, मैं GUDDU SIR आप सभी के इस वीडियो में स्वागत करता हूं। बच्चों, आज मैं आपके सामने सेकेंड चैप्टर लेकर आया हूं इलेवेंथ क्लास का, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए। तो आप जो है RELATION AND FUNCTION को समझने के लिए इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखिए, ताकि हमारे द्वारा जितने भी मतलब जितने भी बात बताई जाएंगी वो आपको अच्छे से समझ में आ जाए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, लेकिन स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लाइक कर दें, शेयर करें और बेल आइकन की बटन को अवश्य दबाएं, ताकि हमारे द्वारा जितने भी वीडियो बनाए जा रहे हैं वो सीधे आप तक पहुंच सके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। लेकिन इसका जो सबसे पहला टॉपिक है उसको हम समझ लेते हैं, ऑर्डर पेयर क्या होता है। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए, ध्यान दीजिएगा क्या है ऑर्डर पेयर होता क्या है। When we write two two entries is a specific order, then this type of pair is called order pair. जैसे दो स्पेसिफिक, देखिए हमारी बात समझिएगा, टू एंट्रीज हम जैसे ए कामा बी है, ठीक है, ये आपका स्पेस मतलब क्या है, ये स्पेसिफिक ऑर्डर का है, क्योंकि देखिए ए के बाद बी आता है और इसको मैंने ब्रैकेट में इसे कर दिया, तो इसको आप ऑर्डर पेयर बोल सकते हो। जैसे सी कामा डी हो, आप इसे जो है ब्रैकेट में कर दिया, ये भी आपका ऑर्डर पेयर है। पी कामा क्यू लिखा है, ठीक है, ये भी आपका ऑर्डर पेयर है। ठीक है, अब यहाँ पर ये तो, ये तो आपके समझ में आ गया होगा, ठीक, ऑर्डर पेयर क्या होता है। और फर्स्ट देखिए ये ऑर्डर पेयर है, ठीक, इसका जो फर्स्ट एलिमेंट है इसको बोलते हैं क्या है, first element of the order pair, और ये क्या है, second element of the order pair. ठीक है, यहाँ पर फर्स्ट कंपोनेंट भी बोलते हैं, एलिमेंट ना बोलना चाहो तो first component of the order pair कौन है इसमें, ए है, और बी क्या है, second component of the order pair. Clear हो गया नहीं हो गया? एक बात ये हो गया। दूसरी चीज यहां पर आप समझिएगा, कभी भी, कभी भी जैसे ऑर्डर पेयर में लिखा ए कामा बी, ठीक है, तो ये कभी भी इक्वल नहीं हो सकता किसके, बी कामा ए के। ये बात आपको अच्छे से समझ में आना चाहिए। ठीक है, दूसरी बात यहां पर एक चीज, ये तो आपका क्लियर हो गया। अगर कभी जैसे लिखा है, जैसे लिखा पी कामा क्यू लिखा है और ये कह रहा है कि ये आर और एस के इक्वल है, ये पी कामा क्यू ये ऑर्डर पेयर इस ऑर्डर पेयर के इक्वल है, तो फर्स्ट कंपोनेंट क्या होगा, फर्स्ट कंपोनेंट के इक्वल होगा, मतलब पी तब किसके इक्वल हो जाएगा, आर के, और क्यू किसके इक्वल हो जाएगा, एस के इक्वल हो जाएगा। बोलो समझ में आ गया नहीं आ गया? तो इस प्रकार से आप ये बात भी समझ गए हो कि अगर दो कंपोनेंट आपस में वो क्या कहते हैं, दो ऑर्डर पेयर आपस में क्या हो, इक्वल हो, ठीक है, तो उनके फर्स्ट कंपोनेंट फर्स्ट कंपोनेंट के बराबर हो जाता है और सेकंड कंपोनेंट सेकंड कंपोनेंट के बराबर हो जाता है। तो चलिए इसको भी मैं मिटा दिया हूँ, ठीक है, पूरा मिटा दें। फिर समझ लीजिए, when we write two entries is a specific order, ठीक है, then this, then this what, this is the what it, uh, this order is known as order pair. इस तरीके का जो पेयर होता है, ठीक है, वो कैसा हो जाता है, ऑर्डर पेयर कहलाता है, ठीक है। तो चलिए इसको मिटा देता हूँ, इसको तो मैंने पहले ही बता दिया हूँ आपको, इसमें कोई दिक्कत नहीं है आप लोगों को, ठीक है। आगे बढ़ जाता हूँ, देखता हूँ आगे क्या है। जैसे यहाँ पर क्वेश्चन नंबर टू ए उठाया, टू ए में क्या लिखा है, लिखा हुआ है कि भाई x upon three plus one ये और वाई इतना y minus two by three लिखा है, equal to five by three one by three, ऐसा गिवन में है, ठीक है। और यहाँ पर कह रहा है कि दोनों ऑर्डर पेयर, एक ऑर्डर पेयर आपका ये है, दूसरा ऑर्डर पेयर ये है, दोनों ऑर्डर पेयर आपस में क्या है, इक्वल है। तो यहाँ पर यह कहा जा रहा है कि भाई ए और बी की वैल्यू बताइए। तो ए और बी की वैल्यू कैसे निकलेगा, आपको तो पता ही है कि अगर टू ऑर्डर पेयर आपस में इक्वल हो तो फर्स्ट कंपोनेंट फर्स्ट कंपोनेंट के इक्वल होता है और सेकंड कंपोनेंट सेकंड कंपोनेंट के इक्वल होता है। तो चलिए इक्वल करके देखते हैं क्या होता है ये। तो फर्स्ट कंपोनेंट क्या हो जाएगा, फर्स्ट कंपोनेंट है x upon three plus one equal to, इसका फर्स्ट कंपोनेंट कौन है, फाइव बाई थ्री है, ठीक। वन को इधर लेके चले जाओ तो क्या हो जाएगा, five by three minus one. When you will solve it this become to five minus three one जा three upon three, this become to two by three. Okay, here we can write x by three equal to two by three. Three and three will be cancel out and what left here, x is equal to 2. So x will be 2. And, uh, if we talk about y minus 2 by 3, so it is equal to the 1 by 3. So we can write here 2 by 3 equal to 1 by 3. Now you will transfer what, minus 2 by 3 in right hand side, then this become 2 in positive, just like that. Now look here, denominator are same. It means what you, what you will do here, you will add numerator, okay, to each other. So 2 plus 1, this become 2 3, and 3 and 3 will be cancel out, what left here, 1. It means y is equal to 1. तो कहने का मतलब ये हुआ कि देखिए मैंने क्या किया, पहले को पहले के इक्वल कर दिया, तो 1 को इधर लेके चले गए, तो देखिए five by three minus one हो गया, और देखिए थ्री वन जा थ्री, अब फाइव से थ्री देखिए लिख दिया ना यहाँ पर, अब फाइव से थ्री जाएगा टू बचेगा, अपॉन में थ्री है ही है। अब नीचे नीचे देखिए इक्वल है दोनों में, तो थ्री से थ्री कैंसिल हो गया, ठीक है, तो एक्स बराबर आपका टू आ गया। इसी प्रकार से आपने सेकंड को सेकंड के इक्वल कर दिया। भाई सेकंड कंपोनेंट क्या है, y minus two by three, इधर वन बाई थ्री है, इसके इक्वल कर दिया। जब इसको इधर ले जाएंगे तो क्या हो जाएगा बताइए जल्दी से फटाफट। इसको इधर ले जाएंगे तो प्लस का टू बाई थ्री हो जाएगा कि नहीं, और देखिए नीचे नीचे इक्वल है तो यही रहेगा और ऊपर ऊपर ऐड हो जाएगा, तो three by three equal to one. तो कुल मिलाकर एक्स की वैल्यू यहाँ पर टू आ गया और वाई की वैल्यू वन आ गया। तो आप इसको लिख लीजिए और मिटा दें इसको अब, चलिए ठीक है मिटा देता हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, अगला क्वेश्चन देखिए, find the value of x and y from each of the following. Same question आ रहा है फिर से, ये ये टू का फर्स्ट क्या लिखा है, x plus y comma x minus two y equal to क्या लिखा है, सेवन कामा वन लिखा है। अब इस चीज़ को देखिए आप क्या कर सकते हो, फर्स्ट फर्स्ट के इक्वल होगा, सेकंड सेकंड के इक्वल होगा। ये बात मैंने पहले बता दिया। क्यों होगा इक्वल, क्योंकि यहाँ पर टू ऑर्डर पेयर आपस में इक्वल है। कभी भी टू ऑर्डर पेयर आपस में इक्वल होता है तो उसका फर्स्ट कंपोनेंट किसके इक्वल होता है, फर्स्ट कंपोनेंट के इक्वल हो जाता है, और सेकंड जो होता है वो किसके इक्वल हो जाता है, सेकंड के इक्वल हो जाता है। तो चलिए स्टार्ट करता हूँ, देखते हैं क्या आता है ये। तो फर्स्ट फर्स्ट के इक्वल करेंगे तो x plus y equal to क्या आ जाएगा, सेवन आ जाएगा, वन नंबर बना जाएगा क्वेश्चन। सेकंड सेकंड के इक्वल करेंगे तो x minus two y equal to one है, ये हो गया सेकंड। अब यहाँ पर क्या करेंगे भाई, यहाँ पर लिखेंगे सब्ट्रैक्ट। सब्ट्रैक्ट करने पर तो जैसे ही सब्ट्रैक्ट करते हैं माइनस हो जाएगा, यहाँ माइनस है तो प्लस हो जाएगा, यहाँ प्लस है तो माइनस हो जाएगा, इससे ये कैंसिल हो गया। अब यहाँ पर देखिए टू आई, यहाँ पर वाई है, तो भैया दोनों ऐड होंगे तो थ्री वाई हो जाएगा, यहाँ सेवन है, यहाँ माइनस का वन है तो सिक्स हो गया, तो वाई इक्वल टू कितना आ जाएगा भाई, सिक्स बाई थ्री, क्योंकि थ्री यहाँ मल्टीप्लाई में है, इधर आएगा डिवाइड में हो जाएगा, तो थ्री टू जा, तो इस प्रकार से वाई की वैल्यू तो आपका टू आ गया, ठीक है। अब क्या करेंगे, फ्रॉम वन, वन ले लीजिए और इसमें उठा के इसको रख दीजिए, तो x plus two equal to seven, तो क्या हो जाएगा भाई ये x equal to seven minus two और ये आपका आ जाएगा फाइव, तो y की वैल्यू आ गया कितना, फाइव आ गया। तो कहने का मतलब ये हुआ कि इस प्रकार से आप जो है x और y की वैल्यू आराम से निकाल लिए, ठीक है। इसको भी मैं क्या करता हूँ, मिटा देता हूँ और आगे जो है अगला क्वेश्चन लगाते हैं। तो x equal to यहाँ पर क्या आ गया भाई, x equal to five, y equal to two, ठीक, लिख लीजिएगा इसको। अगला क्वेश्चन देखिए इसमें क्या है, अगला क्वेश्चन इसी का सेकंड वाला लिखा हुआ है, Two x comma x plus three y और इक्वल टू यहाँ पर लिखा है फोर कामा फाइव लिखा है, ठीक है। तो फर्स्ट फर्स्ट के इक्वल होगा, सेकंड सेकंड के। तो चलिए कंपेयर कर लीजिए भैया, क्या करेंगे, कंपेयरिंग। जब कंपेयर करेंगे तो टू एक्स इक्वल होगा फोर के, सो एक्स इक्वल टू क्या आएगा, टू टू जा four, x equal to two आ गया, okay. And second x plus three y ये इक्वल होगा फाइव के। आप देखिए हमारी बात समझिए, टू की वैल्यू यहाँ पर एक्स इक्वल टू टू दिया, यहाँ पर रख दो तो ठीक है, बल्कि इसको हम वन बना लेते हैं, ठीक है। तो चलो यहाँ रखा जाए, एक्स की जगह टू रखा, three y equal to five और यहाँ पर फ्रॉम, ठीक है, इक्वेशन वन से काम किया क्योंकि वन की वैल्यू यहाँ पर रखा हमने, तो यह जाएगा three y equal to five minus two और यह आ गया क्या थ्री, तो वाई इक्वल टू कितना आएगा थ्री अपान थ्री, क्योंकि यहाँ थ्री इंटू में है, इधर आएगा तो डिवाइड में हो जाएगा, तो आपका वन हो गया, तो वाई इक्वल टू वन आ गया। तो कुल मिला करके y की वैल्यू वन निकल आया। तो यहाँ पर देखिए x की वैल्यू कितना आया, टू आया, y की वैल्यू वन आ गया, ठीक। तो आपका क्वेश्चन नंबर कहाँ तक कंप्लीट हो गया, टू तक कंप्लीट हो गया। चलिए थ्री फोर आपको बता देता हूँ और ये आपका जो है काम आपका हो जाए ताकि, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए थ्री फोर में क्या लिखा है, थ्री में देखिए क्या लिखा है, क्वेश्चन नंबर थ्री पहुँच गए, ए इक्वल टू लिखा है, ठीक है, टू कामा थ्री, और बी का बी इक्वल टू लिखा है क्या भाई, वन थ्री फाइव, ठीक है। क्या पूछ रहा है, ए क्रॉस बी पूछ रहा है। तो अब यहाँ पर देखिए कार्टेशियन प्रोडक्ट पूछ रहा है, ए क्रॉस बी का मतलब होता है कार्टेशियन प्रोडक्ट, ठीक है। तो जैसे ए पूछ रहा है, सेट ए है, कौन है, two comma minus three, B में कौन सा सेट है, वो कौन कौन से एलिमेंट है, वन थ्री फाइव। तो कार्टेशियन प्रोडक्ट किस प्रकार किया जाता है, जैसे आपको बताना ए क्रॉस बी, तो आप कैसे बताओगे, देखिए ध्यान दीजिएगा हमारी बात को। जैसे टू को वन के साथ पहले क्रॉस कराया जाएगा, फिर इसके बाद थ्री के साथ, फिर उसके बाद किसके साथ, फाइव के साथ। तो क्या लिख सकते हो इस तरीके से, टू कामा वन। बोलो क्लियर है नहीं क्लियर है। फिर क्या करेंगे, टू को थ्री के साथ किया आपने तो टू कामा थ्री हो गया, फिर उसके बाद टू को फाइव के साथ किया गया तो टू कामा फाइव हो गया। तो देखिए टू का काम खत्म हो गया। आप किसका करोगे, थ्री का वन के साथ करोगे, थ्री का इसके साथ करोगे, थ्री का भी इसके साथ करोगे। तो इस प्रकार से क्या जाएगा, minus three comma one, minus three comma three और क्या है माइनस थ्री कामा फाइव। तो इस प्रकार से देखिए, इस प्रकार से आपका ए क्रॉस बी निकल आया। तो आपको ए क्रॉस बी निकालना हुआ आसान, ठीक है। अब आप ए क्रॉस बी बहुत आसान से निकाल सकते हो। अगर आपसे यही जगह पे क्या पूछ ली जाए, बी क्रॉस ए पूछ लिया जाए, जैसे यहाँ की पूछे ही गया है, तो पहले आप क्या लिखोगे, पहले यहाँ पर पहले बताओ जल्दी से, आप पहले बी लिखोगे और उसके बाद कौन लिखोगे, ए। तो जैसे बी पहले लिखोगे, ए पहले बाद में लिखोगे। और बी की वैल्यू क्या है बताओ जल्दी से, वन थ्री फाइव है, और ए की वैल्यू क्या है, टू माइनस थ्री। तो पहले वन के किसमें होगा, टू में होगा, फिर थ्री में होगा। तो लिख लीजिए यहाँ पर क्या लिखोगे, वन कामा टू, फिर क्या है? वन कामा थ्री, वो भी थ्री का है, मैं माइनस में, ठीक है। वन का काम कंप्लीट। थ्री का करो तो three comma two, three comma minus three, तो लिख दीजिए थ्री कामा टू और थ्री कामा माइनस थ्री, हो गया नहीं हो गया। अब फाइव का करोगे तो फाइव कामा क्या होगा टू, और इधर क्या हो जाएगा फाइव कामा माइनस थ्री, ठीक है। तो ये आपका क्या हो गया बी क्रॉस ए। तो बच्चों उम्मीद करता हूँ कि A cross B, B cross A ये निकालना आपको आसान हो गया होगा। ये क्या है, कार्टेशियन प्रोडक्ट इसे बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसे, इस क्रॉस को कार्टेशियन प्रोडक्ट बोला जाता है। तो चलिए इसको अब मिटा देता हूं, आप लोग समझ गए होंगे, इसको आप कर लीजिएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन इसमें क्या है भाई, फोर नंबर। फोर नंबर में देखिए क्या लिखा है। फोर नंबर में यहां पर लिखा हुआ है A equal to one comma two लिखा है, ठीक है। तो सबसे पहली बात है कि ए क्रॉस ए क्रॉस ए की वैल्यू पूछ रहा है, इसकी वैल्यू पूछ रहा है। तो पहले एक काम करते हैं, चलो पहले ए क्रॉस ए की वैल्यू निकाल लेते हैं, ठीक है। तो ए क्रॉस ए की वैल्यू क्या निकलेगा भाई, देखिए इसमें ए को ए के साथ क्रॉस कराया जा रहा है ना, ए का Cartesian product one two one two, यही तो है भाई। सेट ए में क्या है वन टू, फिर यहाँ पर ए, क्योंकि ए क्रॉस ए लिख रहे हो ना, तो वन का किस में होगा, पहले वन में होगा फिर टू में होगा। तो वही चीज़ यहाँ पर लिख दीजिए वन कामा वन और वन कामा टू। अब क्या होगा बताओ जल्दी से, अब इसमें होगा टू का वन में होगा फिर टू का टू में, तो यहाँ पर क्या लिखोगे टू कामा वन और टू कामा टू। तो ये क्या है, ये आपका ए क्रॉस ए की वैल्यू निकल आई, लेकिन मुझे तो किसकी वैल्यू निकालना है, यहाँ पर ए क्रॉस ए क्रॉस ए की वैल्यू बताना है। तो मैं, मुझे बताना है ए क्रॉस ए क्रॉस ए की वैल्यू बताना है। तो मैं चाहूँ तो यहाँ पर इसको एक साथ कर देता हूँ, इसको ऐसे कर देता हूँ, और इसकी वैल्यू यहाँ पर निकाला है, इसकी वैल्यू तो यहाँ पर है ही है। तो यहाँ पर मैं क्या लिख सकता हूँ, ए की वैल्यू क्या है बताओ, वन कामा टू, ओके। और यहाँ पर देखिए इसकी वैल्यू, इसकी वैल्यू यहाँ पर निकला है, क्या निकला देखिए one comma one, one comma two और टू कामा वन और टू कामा टू, ये वैल्यू निकला है। तो पहला काम है, पहला काम है कि ये जो है पहले सभी में जाएगा, इसमें भी जाएगा, इसमें भी जाएगा, इसमें भी जाएगा और इसमें भी जाएगा। तो चलो इतना पहले काम कर लेता हूँ, ठीक है, इस वन के साथ। तो वन आ जाएगा, तो देखिए यहाँ पर देखिए क्या हो जाएगा, वन, ये वाला वन गया इसके साथ, तो वन पहले ये लिखेंगे, उसके बाद इन दोनों को वन वन, बोलो क्लियर हो कि नहीं हो गया। फिर उसके बाद फिर पहले इसको लिखेंगे वन, फिर किसको लिखेंगे इन दोनों को वन टू, समझ में आ रहा है नहीं आ रहा है। फिर इसको पहले वन को लिखेंगे, अब किसका नंबर आया, इसका, इसका, तो टू वन, फिर पहले किसको लिखेंगे, वन को लिखेंगे, फिर अब कौन बचा है, टू टू बचा है, टू टू। क्लियर हो गया नहीं हो गया? चलिए ठीक है। अब देखिए मैंने वन टू थ्री फोर, मैंने वन का काम तमाम कर दिया, सभी के साथ मल्टीप्लाई कर दिया अर्थात, ठीक है। अब इसके बाद देखिए मैंने इसको मिटा दिया, आपके जानकारी के लिए मैंने इसको किया था। अब टू को जो है पहले इसमें करेंगे, फिर इसमें करेंगे, फिर इसके साथ इसको करेंगे, फिर इसके साथ इसको करेंगे, ठीक है। अब यहीं पर देखिए क्या हो जाएगा ये चीज़, आप पहले तो टू लिखेंगे, फिर इन दोनों को लिखेंगे वन वन, फिर पहले टू लिखेंगे, अब के साथ किसके साथ, इसके साथ वन टू, फिर पहले क्या लिखेंगे, टू लिखेंगे, फिर अब तीसरे थर्ड नंबर वाला टू वन, फिर क्या करेंगे, टू लिखेंगे पहले, फिर लास्ट का यही है टू टू। तो आप हमारे हिसाब से आपके बहुत ही अच्छे से समझ में आ गया होगा कि किस प्रकार से एक रास एक रास एक ही वैल्यू निकाला जाएगा, ठीक है। तो आप इसको नोट कर लीजिए। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आपको मैं बताने चल रहा हूँ। क्वेश्चन नंबर फोर तक हो गया, फाइव से स्टार्ट करने चल रहा हूँ, ठीक है। और अब इसी क्रम को आगे बढ़ाते हुए question number six seven eight और ये नाइन नंबर का क्वेश्चन है, फोर क्वेश्चन लिए। तो चलिए देखिए यहाँ पर सिक्स नंबर का पहले क्वेश्चन देखता हूँ क्या है। यहाँ पर सिक्स नंबर को लगाता हूँ, ए की वैल्यू क्या दिया है, देखिए यहाँ पर ए इक्वल टू लिखा हुआ है one two three four, clear हुआ ही नहीं हुआ। और बी की वैल्यू क्या है यहाँ पर देखिए, बी की वैल्यू लिखा है, क्या लिखा है, x that x belong to N, माने एक्स जो है वो नेचुरल नंबर है। लेकिन और आगे क्या दिया, and x is a prime number less than five. X natural number है जो क्या है, फाइव से कम है, और एक्स क्या है, प्राइम नंबर भी है। तो प्राइम नंबर नेचुरल नंबर में प्राइम नंबर फाइव से लेस कौन कौन से होते हैं, टू एंड थ्री, माने टू और थ्री जो है वो क्या है, प्राइम नंबर है, लेस देन क्या फाइव, ठीक। तो क्लियर हो गया नहीं। और टू थ्री नेचुरल नंबर भी है। अब इसमें क्या पूछ रहा है, ए क्रॉस बी पूछ रहा है। तो चलिए ए क्रॉस बी निकाला जाए इसका। ए क्रॉस बी का मतलब क्या है, ए की जगह पे वन टू थ्री फोर हो गया, क्रॉस बी, बी की जगह टू कामा थ्री। तो चलिए इसको कैसे करोगे आप देखिए, फर्स्ट को फर्स्ट के साथ तो वन कामा टू, फर्स्ट को सेकंड के साथ, ठीक, चलिए हो जाएगा क्या वन कामा थ्री। आप टू को टू के साथ तो टू कामा टू, टू को थ्री के साथ टू कामा थ्री। अब थ्री पहुंच गए, थ्री को टू के थ्री को टू के साथ तो हो जाएगा थ्री कामा टू। अब थ्री को थ्री के साथ तो थ्री कामा थ्री हो गया। अब इसके बाद क्या आएगा, फोर को टू के साथ फोर कामा टू हो जाएगा, फिर फोर को थ्री के साथ तो फोर कामा थ्री हो गया। तो इस प्रकार से ए क्रॉस बी ये निकल आया। अब आप जो है इसी प्रकार से बी क्रॉस ए भी निकाल सकते हो। बी की वैल्यू क्या होगी यहाँ पर टू कामा थ्री, और क्रॉस ए की जगह क्या है, वन टू थ्री फोर। तो शायद ये आपके लिए होमवर्क दे दिया हूँ बच्चों, आप इसको खुद से कर लेना, ठीक है। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन लेता हूँ, सेवन नंबर वाला क्वेश्चन मिटा दूँ ना इसको अब, ठीक। अब यहाँ पर आ जाइए सेवन नंबर क्वेश्चन। तो देखिए सेवन नंबर क्वेश्चन में क्या लिखा हुआ है, यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, लिखा ए क्रॉस बी की वैल्यू। देखिए सेवन नंबर क्वेश्चन का इसका सोल्यूशन, ठीक है, ध्यान दीजिएगा। ए क्रॉस बी की वैल्यू क्या लिखा हुआ है, लिखा है A comma three, A comma five, B comma three, और क्या लिखा है B comma five, C comma three, C comma five, ऐसा लिखा हुआ है। फिर से मान लीजिए A comma three, A comma five, B comma three, B comma five, C comma three, C comma five. अब यहाँ पर क्या पूछ रहा है भाई, कह रहा है कि find the B cross A, इसमें पूछ रहा है, इसीलिए बी क्रॉस ए की वैल्यू पूछ रहा है। तो कुछ नहीं करना, जैसे इसको इधर कर दिया गया, इसको इधर कर दिया गया यहाँ पर, तो वैसे इधर भी कर दीजिए, अंदर भी। तो ए कामा थ्री लिखा है तो क्या हो जाएगा, थ्री कामा ए हो जाएगा। ये ए कामा फाइव है तो क्या बन जाएगा, ये फाइव कामा बी बन जाएगा। बात समझ में आ रहा है नहीं आ रहा है? ओ sorry, five A comma five है तो फाइव कामा ए हो जाएगा। यहाँ पर थ्री कामा बी हो जाएगा, यहाँ पर फाइव कामा बी हो जाएगा, यहाँ पर थ्री कामा सी हो जाएगा, यहाँ पर फाइव कामा सी हो जाएगा। यहाँ पर देखिए क्लियर हो गया नहीं हो गया? तो कहने का तात्पर्य ये हुआ कि अगर एक के देखिए ए लिखा था तो पहले ए के सारे एलिमेंट्स पहले लिखे गए, अब लेकिन यहाँ पर बी पहले आ गया तो बी के एलिमेंट पहले लिखे जाएंगे। जैसे क्या बी के एलिमेंट क्या है, three five three five three five, तो देखिए three five three five three five, मैंने इसको पहले कर दिया। तो इस प्रकार से आप जो है, इस प्रकार से आप वैल्यू को जैसे ए क्रॉस बी दिया हो, अगर आप उसको बी क्रॉस से निकालना चाहते हो तो इस तरीके से आप निकाल सकते हो। तो चलिए इसको मिटा देता हूँ। क्वेश्चन नंबर आ जाते हैं किस पे, क्वेश्चन नंबर एट पे आ गए हैं। तो एट नंबर में देखिए क्या लिखा है, एट का फर्स्ट लेता हूँ और फर्स्ट में क्या है, पी इक्वल टू लिखा है एम कामा एन, ठीक है, पी इक्वल टू क्या लिखा है एम कामा एन, और क्यू इक्वल टू लिखा है एन कामा एम लिखा है, ठीक है। और यहाँ पर क्या कह रहा है, तो कह रहा है कि क्या भाई पी क्यू की वैल्यू, कह रहा है पी कार्टेशियन प्रोडक्ट क्यू की वैल्यू क्या ये आएगी, क्या M comma N comma N comma M आएगी क्या है, तो बिल्कुल नहीं आएगी, नो आंसर इसमें क्या आएगा, फॉल्स आ जाएगा। आंसर क्या हो जाएगा इसमें, फॉल्स। क्यों फॉल्स होगा, क्योंकि कभी भी P Q P cross Q कराओगे तो इतना नहीं आएगा, पहले क्या आएगा एम कामा एन जो कि है, लेकिन फिर एम कामा एम आएगा जो कि इसमें नहीं है। तो यहाँ पर आप लिखोगे क्या, आप यहाँ पर लिखोगे, लिखोगे फॉल्स, ठीक है। बात समझ में आगे नहीं आएगा, इसको लगाने की ज़्यादा ज़रूरत नहीं है क्योंकि आपको पता है फॉल्स लिखोगे, हाँ, because क्यों होगा फॉल्स? क्योंकि पी क्रॉस क्यू अगर निकालोगे तो पी की वैल्यू क्या है, देखिए डायरेक्ट मैं कर दे रहा हूँ, एम कामा एन आएगा, उसके बाद क्या आएगा, एम कामा एम आएगा, फिर क्या आना चाहिए, एन कामा एन आएगा, फिर क्या आएगा, एन कामा एम आएगा, ये आएगा, लेकिन इन्होंने क्या लिखा, ये लिखा है, तो फॉल्स हो गया। ठीक है, तो चलिए ये काम आपका कंप्लीट हो गया। अब इसको मैं मिटा देता हूँ और आपका जो है सेकंड इसमें देखता हूँ। सेकंड में भी, सेकंड आपका क्या है, एट का सेकंड, एट का सेकंड में क्या लिखा है, लिखा है if A and B are non empty sets then A cross B is non empty set. हाँ ये बात तो सही है, नॉन एम्प्टी सेट होगा। अगर ए और बी जो है क्या है बताइए, ए और बी जो है नॉन एम्प्टी सेट है, ठीक है, तो इसका क्रॉस मतलब इसका का-, कार्टेशियन प्रोडक्ट भी नॉन एम्प्टी सेट होगा, ये बात तो क्लियर है। फिर आगे लिखा है, हाँ, empty set of the order pair X comma Y such that X belong to A और वाई बिलोंग टू बी। आप ऐसे भी समझ लो कि जैसे एकदम सही है, एक्स में अगर मान लेता हूँ एक्स में यहाँ पर लिखा है या ए में एज एलिमेंट एक्स है और बी में कौन है, एज एलिमेंट वाई है, बी में कौन है, वाई है, ठीक है। और जब ए क्रॉस बी निकालेंगे इसका तो क्या आएगा भाई, एक्स यहाँ पर वाई है, ठीक, और जब इसको निकालोगे तो एक्स का वाई होगा। तो देखिए ये इसका एलिमेंट हुआ कि नहीं हुआ भाई, ये जो है एलिमेंट है कि नहीं है, और वही यहाँ पर कह भी रहा है, तो ये क्या है, ट्रू है। क्या ये ट्रू है, ठीक है। तो इसमें आपको सीधा सीधा लिखना है क्या, इसमें सीधा से आपको केवल लिख देना है, ट्रू लिख देना है। क्या लिख देना है इसमें, ट्रू, ठीक। तो इसमें चाहे लगाओ चाहे ना लगाओ, केवल डायरेक्ट आप लिख सकते हो ट्रू, ठीक है। बात तो समझ में आ ही गया होगा। अब जो है एट का क्वेश्चन नंबर सेकंड देखते हैं। तो चलिए देखा जाए एट का सेकंड ट्रू है कि फॉल्स है। तो यहाँ पर देखिए एट का सेकंड, एट के सेकंड पे आ गए हैं और यहाँ पर देखिए क्या लिखा है, ए इक्वल टू लिखा है वन कामा टू, ठीक है, और बी इक्वल टू लिखा है थ्री कामा फोर लिखा है, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए, चलिए इसमें रखते हैं वैल्यू, देखिए क्या आता है, ठीक है। तो ए क्रॉस लिखा है, ठीक है, तो चलो डायरेक्ट वैल्यू भी रख देते हैं, क्या करना है। ए की वैल्यू क्या है वन कामा टू और क्रॉस बी की वैल्यू देखिए क्या लिखा है, बी की वैल्यू है थ्री कामा फोर, ठीक है। इंटरसेक्शन कौन, फाइव, फाइव का मतलब ये इम्पटी, ठीक, और ये आपका इतना है, ठीक है। ये मैंने लेफ्ट हैंड साइड लिया इसका, ठीक है, मैं केवल इतने के लिए, इतने का, इधर वाला नहीं लिया हूँ, तो इतने में वैल्यू रख दिया। अब यहाँ पर देखिए क्या है, वन कामा टू तो है ही है, ठीक है, और दोनों में कॉमन क्या है? देखिए कॉमन एलिमेंट लिखते हैं तो कॉमन कुछ भी नहीं है, है कुछ कॉमन नहीं है, तो यहाँ भी रिक्त हो गया, माने इम्पटी सेट इम्पटी बन गया। और कभी भी इम्पटी सेट का क्रॉस पोर्ट, क्रॉस, ओ, क्रॉस कराते हैं किसी भी सेट के साथ में, तो इसकी जो रिजल्ट आता है वो भी क्या आता है, वो भी इम्पटी सेट आता है कि नहीं। और ये वैल्यू क्या होती है, फाइव। तो इसलिए ये क्या है, ट्रूली ट्रू है, सही है। लेफ्ट हैंड साइड मैंने लिया, लेफ्ट हैंड साइड क्या था, A cross B intersection phi. ये, ये देखिए लेफ्ट हैंड साइड है, देखिए राइट हैंड साइड आपका आ गया। तो आपके सन में आ गया होगा, ये ट्रू है, इसको आप लिख लीजिए, ठीक है। चलिए इस क्वेश्चन को मिटा देता हूँ। अब नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर लेता हूँ, कौन सा नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, ये वाला नाइन वाला। कह रहा है कि ए क्रॉस ए में नाइन एलिमेंट्स हैं, जिसमें से टू एलिमेंट्स तो आपके ये हैं। तो भैया अगर टू एलिमेंट्स ये हैं तो अगर इसका जो है क्या करा दें, इसको अगर हम सेट में कर दें, ठीक है, एज एलिमेंट है ना इसके, तो ठीक है, अगर एज एलिमेंट है तो अगर ये वैल्यू जो होगी वो क्या होगी, ए क्रॉस ए के सबसेट होगी। भाई ये इसके सारे एलिमेंट इसमें पाए जाएंगे, अगर पाए गए तो इसलिए क्या होगा, ए की वैल्यू क्या होगी, माइनस वन जीरो वन होगी। अब आप कहोगे क्यों होगा सर, क्योंकि ए की वैल्यू देखिए, ये, ये जो है ये किसकी वैल्यू है, इस ए की वैल्यू है, ये किसकी है, ये इस ए की वैल्यू है। माने जो फर्स्ट कंपोनेंट है वो फर्स्ट ए, पहले जो ए लिखा उसकी वैल्यू है, और जो सेकेंड कंपोनेंट लिखा है सेकेंड नंबर पे वो है सेकेंड वाले ए की वैल्यू। तो भैया कुल मिला के वैल्यू तो ए ही है ना, तो इसका मतलब क्या है, इसका मतलब ये है कि minus one zero plus one ये सभी वैल्यू किसकी है, ए की ही तो हैं। तो इस प्रकार ए की वैल्यू निकल आई। अब चलिए इसका ए क्रॉस ए निकाला जाए, और ए क्रॉस ए निकालना तो मैंने आपको पिछ-, कई बार पिछली वीडियो जो है इसी वीडियो में जो है कई क्वेश्चन लगवा ही चुके हैं, तो चाहो तो आप इसको खुद से भी लगा सकते हो, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। आपको कहो लगा दें, ठीक, चलो लगा ही देता हूँ, क्या करना है। देखिए वन का जब वन में करोगे तो minus one comma minus one हो गया, क्लियर हो गया नहीं हो गया। अब माइनस वन का जीरो में होगा तो हो जाएगा माइनस वन कामा जीरो। अब माइनस वन का किस में होगा, वन में होगा, तो माइनस वन कामा वन हो गया, ठीक। आप जीरो का करेंगे तो जीरो कामा माइनस वन हो गया, फिर क्या आएगा जीरो कामा जीरो हो गया, फिर क्या आएगा जीरो कामा वन हो गया, ठीक। अब वन क्या करोगे तो वन कामा माइनस वन हो जाएगा, वन कामा जीरो हो गया, वन कामा वन हो गया, ठीक है। और इस प्रकार से आपका ये आंसर हो गया। भाई इसमें क्या पूछ रहा है, एक रात से पूछ रहा, तो मैंने ये भी इसको भी निकाल दिया। यहाँ पर ए की वैल्यू पूछा तो ए की भी वैल्यू निकल आया। तो बच्चों अगर ये वीडियो आपको अच्छे समझ में आ गया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन की बटन को अवश्य दबाएं ताकि हमारे द्वारा जितने भी वीडियो बनाए जा रहे हैं वो सीधे आप तक पहुंच सकें। बच्चों चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि हम नए नए वीडियो बनाते रहें। अगर आप सब्सक्राइब करते रहेंगे तब जो है अगला ये भी होता है कि हाँ जो है वीडियो बनाया जाए, ठीक है। तो इसीलिए आप प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन की बटन को अवश्य दबाएं। Thank you.